Hello everyone, I am Pramuk from Indian English Speaking Class, Dariyari के राकर जानपूर उत्तरपदेश So guys, आज का जो वीडियो है, वो मैंने specially बनाए हुआ है कि हम कोई चीजे भूल जाते हैं पढ़ने लिखने की चीजे जो होती हैं, जो हम पढ़ाई दिखाई करते हैं हमारा चाहे वो इंग्लिस का पढ़ाई दिखाई हो, मैत का हो, जैसे हम किसी स्कूल में पढ़ रहे हैं मैं आज बता हुँँगा किस तरह से आपको बहुत दिखाई हो है तो क्यों कैसे नहीं भूलेगा रहा है तो यह जान करें मैं आपको इस वीडियो में दूँगा, तो ध्यान दें, जैसे हम किसी स्कूल में पढ़ रहे हैं, या फिर हम कोई पढ़ाई काफी दिन पहले किये हुए थे और अब हम पढ़ाई छोड़ दिये हैं, अभी हम नौकरी की दलास में हैं, बाई दिवे हमें इस ट्रिक है, इस ट्रिक के तारह मैंने बहुत सारे लोगों का एक्जाम्पल देखा है, कराके देखा हुए, और इससे पता चलता है कि नहीं, सच में अगर हम ऐसा करते रहें, तो हम सच में किसी नालिज को continue बढ़ाई रख सकते हैं, उससे भूलेंगे, नहीं, तो इसमें खास करते हैं, हमने आपको यही बताया हुआ है, किस तरह से हम continue अपनी नालिज को अच्छे देंग से continue रखेंगे, और बल्कि साथ में उससे आप अपनी नालिज को बढ़ा भी सकते हैं, ठीक है, तो मैं English के लिए especially बता रहें, बाकि आप other subject में भी आशा करते रहेंगे, त 100% नहीं, बल्कि 100% प्लास आपको चांस से हैं, इस चीज़ें आप भूलेंगे नहीं, रिक राइट ना, तो हम English के लिए बताना चाहते हैं, आप English सिखे हुए हैं, मानवेस फोकल सिखे हुए हैं, जो बच्चे यहां पे सिखे हैं, उनके लिए भी, और साथ में जो हमारे से चुड़ें, और अधर लोगों के लिए भी, जो भी हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, सभी के लिए बताना चाहूँगा, कि आप कोई भी पढ़ाई निकाई किये हुए, अगर आप उसे बूढ़ना नहीं चाहते हैं, तो एंग्लिस का एक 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 ग्जाम्पल में आ प्रत दिन पढ़ते रहे हैं, और पढ़ते हुए आप ध्यान देजी कि उसका हिंदी मीनिंग कैसे निकाला जा रहे हैं, और साथ में जो नए वोट्स दिखाई दे रहे हैं, उसको आप ज़ला सब करेंगे, जो नए वोट्स होंगे, उस पर आप करते हैं, तो जाहर सी बात है, नए सब्द भी आपके बढ़ेंगे, और साथ में आपका जो पुराना वाला है, वो रिवीजन में होता रहेगा, तो वो आपको फारगेट भी नहीं होगा ठी, ऐसा करने से आपको कोई भी चीज़े कभी नहीं बूलेगी, तो ये मेरा बिलकुल 100% डावाग है, जैसा म अब भी helpful आपके लिए है, तो प्लीज अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहरी बार आये हैं तो हमारे चैनल को सब्स्राइब भी करें, वीडियो को लाइक करें और शेर भी करें, और जिन्होंने हमारे चैनल को सब्स्राइब किया, उनका काफी दन्यवाद, आन मिलते है नेक्स वीडियो में कुछ नए चीज़ों को ले करके, तब तक के लिए, थैंक यू, have a nice day, bye-bye